नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS. एक बार फिर से स्वागत है हमारे स्पेशल प्रोग्राम आमने सामने में, जिसमें हम चर्चा करेंगे महाराष्ट्र के सियासी संकट के बारे में। महाराष्ट्र में बीते लंबे वक्त से सियासी संकट गहराया हुआ है। जैसा कि आप जानते ही हैं कि मौजूदा मुख्यमंत्री eknath shinde और उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis की जो रणनीतियां हैं, उनके नेतृत्व में जो फैसले लेते हुए वह, अ, यहाँ पर तमाम कार्यकर्ता नजर आ रहे हैं, जिससे कहीं ना कहीं यहाँ पर महाविकास अघाड़ी गठबंधन नाखुश है और ऐसे में मोर्चा खोलते हुए दिखाई दे रहे हैं। सत्रह दिसंबर के दिन हमने जनाक्रोश देखा था महाविकास अघाड़ी गठबंधन का। सड़कों पर वह उतर आए थे और उन्होंने तमाम मुद्दों को लेकर अपनी बात रखी थी। केंद्र सरकार से उन्होंने मांग की थी, जहां एक तरफ छत्रपति शिवाजी महाराज पर टिप्पणी की थी राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने, उसको लेकर मांग की थी। वहीं दूसरी ही तरफ महाराष्ट्र कर्नाटक सीमा विवाद को लेकर भी सियासत तेज है और ऐसे में यहाँ पर उस जमीनी हिस्से को लेकर भी यहाँ पर सियासत गरमाई हुई है। लेकिन दूसरी ही तरफ देखा जाए तो यहाँ पर एक एक करके eknath shinde, आ, शिवसेना के प्रमुख और पूर्व मुख्यमंत्री uddhav thackeray से तमाम चीजें छीनते हुए नजर आ रहे हैं। आ, उन्होंने उनतालीस विधायकों के साथ बगावत की, यहाँ तक कि बारह सांसद भी उनके गुट में जा चुके हैं। तमाम कार्यकर्ता, तमाम पदाधिकारी भी शिंदे गुट में शामिल हो चुके हैं। लेकिन अब देखा जाए तो यहाँ पर बारी पुराने दफ्तरों की भी आ चुकी है। नागपुर विधानसभा में जिस तरीके से जो उनका कार्यालय रहा शिवसेना का, वो भी अब eknath shinde के हिस्से में आ चुका है। लेकिन अब यहाँ पर उनका जो एक और पुराना कार्यालय है वो भी उनके हिस्से में जा चुका है। आपको सबसे पहले थोड़ी सी जानकारी देना चाहेंगे कि शिंदे गुट और उद्धव गुट एक दूसरे से एक बार फिर से भिड़ उठे हैं और यहाँ तक कि देखा जाए तो जो वीडियो सामने आई हैं उन पर गौर किया जाए तो मारपीट होती हुई नजर आई है। दरअसल आपको बता दें कि अब यहाँ पर सामने आया कि सांसद, पदाधिकारी और कार्यकर्ता जो यहाँ पर, अ, शिंदे गुट में शामिल हो चुके हैं। शिंदे गुट के प्रवक्ता और पूर्व विधायक कृष्णा हेगड़े ने कहा कि मौजूदा समय में हमारे साथ सबसे ज्यादा विधायक, सांसद, पदाधिकारी और कार्यकर्ता हैं और इसी संख्या बल के आधार पर विधानसभा में भी हमको हमारे हक का कार्यालय दे दिया गया और उसी तरह से हमें BMC में भी इसी संख्या बल के आधार पर अपने कार्यालय की जरूरत थी जो हमें मिल चुका है। यहाँ पर uddhav thackeray गुट के प्रवक्ता आनंद दुबे ने कहा कि जब BMC में फिलहाल किसी पार्टी की सत्ता नहीं है, वहां पर प्रशासक की नियुक्ति की गई है, तब फिर इस तरह से जबरन किसी दल के कार्यालय में घुसकर उस पर कब्जा करना सरासर गलत है, अनैतिक है। लेकिन यहां पर देखा जाए तो शिवसेना के चुनाव चिन्ह को लेकर भी बात रखी गई है। यहां पर यही कहा गया कि सिंबल को लेकर सुप्रीम कोर्ट और चुनाव आयोग में विचाराधीन है और तब ऐसा करना ठीक नहीं है। लेकिन यहाँ पर बीजेपी के नेता विनोद मिश्रा ने अपनी बात रखी। उन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि eknath shinde गुट के साथ पूर्व पार्षदों, कार्यकर्ताओं का भारी समर्थन है और संख्या बल ज्यादा होने की वजह से उनका अधिकार है और BMC में उन्हें कार्यालय दिया जाए।
फिलहाल देखा जाए सभी ने अपने तरीके से बात कही है और दूसरी ही तरफ शिंदे गुट के प्रवक्ता दीपक केसरकर भी अपनी बात रखते हुए नजर आए हैं। अब यहाँ पर जिस तरीके से जो कार्यालय हैं वो भी छीनते हुए नजर आ रहे हैं, तो क्या यहाँ पर वाकई में अब असली मालिक eknath shinde ही अब होते हुए नजर आएंगे शिवसेना के? इसी पर चर्चा करेंगे न्यूज रूम में बैठे हुए तमाम सहयोगियों से। सबसे पहले हम राय लेना चाहेंगे हमारे सहयोगी अबरार से कि आखिरकार उनका क्या कुछ कहना है। eknath shinde जिस तरीके से बार बार एक एक करके यहाँ पर एक एक चीजें उनसे छीनते हुए नजर आ रहे हैं, एक एक करके जो पुराने दफ्तर है वो भी उनके खेमे में आते जा रहे हैं, बहुमत के आधार पर यहाँ पर वह मांग कर रहे हैं। एक तरीके से इस सरकार को अवैध भी कहा जा रहा है, लेकिन यहाँ पर उन्हें मिल भी सब कुछ रहा है। तो क्या यहाँ पर शिवसेना के नए मालिक के तौर पर उन्हें देखा जा सकता है भविष्य में?
देखिए, इस वक्त कहीं ना कहीं नागपुर विधान परिषद में जिस तरीके से शिवसेना कार्यालय जो हुआ करता था वो eknath shinde गुट को आवंटित कर दिया गया। तो जाहिर सी बात है कि राजनीतिक लिहाज से देखा जाए तो ये कहीं ना कहीं uddhav thackeray के लिए बड़ा खामियाजा देखने को मिल रहा है। लेकिन ऐसे में आप कहिए कि BMC में भी जिस तरीके से जो है दोनों गुट आमने सामने आ गए थे, कहीं ना कहीं भिड़ंत की स्थिति पैदा हो गई थी, जिसके बाद आखिरकार हाईकोर्ट को भी दखल अंदाजी करनी पड़ी। और इसमें BMC ने जो आदेश पारित किया है उसमें ये कहा गया है कि जो तमाम कार्यालय है BMC के भीतर, चाहे वो आ, समाजवादी पार्टी के हो, नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी को, कांग्रेस पार्टी के हो या फिर शिवसेना के हो, uddhav thackeray गुट या फिर eknath shinde गुट, तमाम कार्यालयों को सील कर दिया जाए ताकि किसी भी तरीके की वहाँ पर गड़बड़ी की स्थिति पैदा ना हो पाए। तो ऐसे में कहा जा रहा है कि दरअसल अनुचित तरीके से भी आप कह सकते हैं कि यहाँ पर eknath shinde गुट को बढ़ावा देने की कोशिश जो है वो की जा रही है। और ये आरोप
तो जिस तरीके से BMC का जो कार्यालय है वो भी उनके खेमे में जा चुका है, तो eknath shinde को क्या यहाँ पर चुनाव आयोग, सुप्रीम कोर्ट, हर किसी का समर्थन पूरे तौर पर मिल रहा है?
देखिए, BMC के कार्यालय को लेकर के ये खबर है कि दरअसल BMC कार्यालय में जिस तरीके से दोनों गुट उस पर कहीं ना कहीं अपने दावे को ठोक रहे थे और उसके बाद कहीं ना कहीं हाथापाई की नौबत आ गई थी, जिसके बाद तमाम कार्यालयों को जो है सील कर दिया गया। और जहां तक बात eknath shinde के दबदबे की है तो जाहिर सी बात है कि लगातार वो कहीं ना कहीं शिवसेना पार्टी पर अपने दावे को और ज़्यादा पुख्तगी के साथ और ज़्यादा मजबूती के साथ रखते हुए नजर आ रहे हैं। और इसकी आप मिसाल आप देखिए कि नागपुर में भी विधान परिषद में जो कार्यालय हुआ करता था कभी uddhav thackeray गुट का, वो कार्यालय जो एकनाथ शिंदे गुट को दे दिया गया। और इसी के विरोध में खुद uddhav thackeray, संजय राउत नागपुर पहुंचते हैं, वहां पर अपने विरोध को जताते हैं, लेकिन आ, उसके बावजूद भी किसी तरीके की राहत भरी खबर जो है uddhav thackeray गुट के लिए नहीं देखने को मिलती है।
देखिए, अबरार ने जिस तरीके से यहाँ पर जानकारियां साझा की हैं, तो अबरार आपसे आखिरी सवाल यही रहेगा, बहुत ही कम शब्दों में आप जवाब दे सकते हैं, क्या भविष्य में यहाँ पर शिवसेना के मालिक के तौर पर eknath shinde देखे जा सकते हैं?
देखिए, शिवसेना के मालिक के तौर पर अगर कहा जाए तो eknath shinde तो इस वक्त भी उसी तरीके से देखे जा रहे हैं, क्योंकि लगातार आप कह सकते हैं कि पार्टी में इतनी बड़ी टूट के बावजूद भी अभी भी आप देखें तो नासिक के लगभग सात पूर्व नगर पार्षदों ने uddhav thackeray का साथ छोड़कर eknath shinde के साथ जाने का फैसला लिया और एक बड़े नेता ने भी पार्टी को छोड़ा। तो जाहिर सी बात है कि BMC चुनाव से पहले इस तरीके के बदलाव uddhav thackeray के लिए राजनीतिक रूप से एक बड़ी आप कह सकते हैं खतरे की घंटी मानी जा रही है।
जैसा कि यहाँ पर अबरार ने अपनी बात रखी, आगे हम राय लेना चाहेंगे यहाँ पर कपिल से कि आखिरकार उनका क्या कुछ कहना है। तो इस वक्त देखा जाए devendra fadnavis को लेकर भी मांग उठ रही है कि मुख्यमंत्री उन्हें आने वाले समय में बनाया जाए। eknath shinde भी हैं लाइन में और दूसरी ही तरफ यहाँ पर uddhav thackeray कह चुके हैं किसी महिला को आगे होना चाहिए, तो rashmi thackeray, सुप्रिया सुले और सुषमा अंधारे का नाम भी है, लेकिन सीएम पद की रेस में अजीत पवार भी आगे आते हैं। तो ऐसे में अब आपको क्या लगता है, eknath shinde को मालिक के तौर पर देखा जा रहा है इस वक्त, और अगर वह मालिक बनते हैं तो क्या यहाँ पर विपक्ष की तरफ से, उद्धव गुट की तरफ से rashmi thackeray का मुख्यमंत्री के तौर पर आगे करना यहाँ पर देखा जा सकता है?
बिल्कुल ऐसी चीज़ें देखी जा सकती हैं, क्योंकि राजनीति में अक्सर ऐसे दांव-पेच अगर नहीं भी हो रहे होते हैं तो किए जाते हैं ताकि चुनाव जीता जा सके। और कहीं ना कहीं जैसा कि हम लगातार जो है कई बार बता चुके हैं कि uddhav thackeray जब कोरोना का दौर था तब rashmi thackeray जो है वो आगे आकर उन्होंने सारी तमाम चीज़ें संभाली थी और बखूबी संभालती हुई नजर आई थी। और कहीं ना कहीं अगर rashmi thackeray जो है वो आगे आती हैं तो एक, एक कह सकते हैं कि एक नया चेहरा होंगी, तो चुनाव अगर होते हैं तो उस स्थिति में जीत हासिल करने में काफ़ी आसानी हो जाएगी। और वहीं अगर भाजपा की बात करी जाए तो शिंदे जो हैं वो लगातार अभी मुख्यमंत्री के पद पर तो बने ही हुए हैं, हालांकि लगातार वो तमाम चीज़ों को अपने पाले में खींचते हुए नजर आ रहे हैं। तो ऐसे में ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि आने वाले समय में कौन किस पर भारी पड़ेगा और मुख्यमंत्री के पद के तौर पर अगर हम बात करें या फिर बड़े-बड़े कदवार नेताओं के तौर पर आगे नाम किसका रखा जाएगा, उस पर फिर आगे डिपेंड करेगा कि राजनीति किधर जाती है।
जैसा कि यहाँ पर rashmi thackeray को लेकर बात कही है कपिल ने, आगे हम राय लेना चाहेंगे हमारी सहयोगी कशिश से कि आखिरकार उनका क्या कुछ कहना है। फिलहाल देखा जाए तो rashmi thackeray एक अहम भूमिका एक बार फिर से निभाती हुई नजर आ सकती हैं। तो ऐसे में rashmi thackeray जो विधायकों को मनाने की कोशिश पूरे तौर पर करती हुई नजर आई थी, तो क्या कशिश एक बार फिर से rashmi thackeray हमें नजर आ सकती हैं यहाँ पर, जिस तरीके से कार्यालय जो पुराने दफ्तर हैं वो शिंदे के खेमे में जाते हुए नजर आ रहे हैं। तो अब rashmi thackeray को लेकर यह भी कहा गया है कि BMC चुनाव में aditya thackeray के साथ वह नजर आएंगी, तो क्या खुलकर अब rashmi thackeray सामने आएंगी, क्योंकि कहीं ना कहीं eknath shinde पूरी की पूरी शिवसेना पर कब्जा करने के लिए आगे आ चुके हैं।
जी। देखिए यहाँ पर मान सकते हैं कि rashmi thackeray नजर आएगी सामने और आप देखिए कि rashmi thackeray के सामने आने से कहीं ना कहीं uddhav thackeray को अच्छा खासा फायदा यहाँ पर हो सकता है, क्योंकि पहले भी अगर देखा गया था यहाँ पर rashmi thackeray का सिर्फ नाम था, उससे भी uddhav thackeray को उतनी ज़्यादा इज्जत यहाँ पर मिली थी। और कहीं ना कहीं आप ये देखिए कि जब eknath shinde ने बगावत की थी, उनके साथ उनतालीस विधायकों ने बगावत की, तो वो देखा गया कि rashmi thackeray ने क्या कुछ नहीं किया था। यहाँ पर उनकी पत्नियों से बात करने की कोशिश की थी कि वापस आ जाए, लेकिन वो लोग नहीं माने। तो अपनी तरफ से पूरा बेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर रश्मि ठाक rashmi thackeray. और मुझे लगता है कि आने वाले जो BMC चुनाव अगर उन्हें उसमें उतारा जाता है तो कहीं ना कहीं एक अच्छा खासा फायदा देखने को मिल सकता है। और अभी एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर लगातार ये भी खबरें सामने आ रही थी कि जो आने वाला समय होगा यहाँ पर विधानसभा का, जब ढाई साल बाद चुनाव होंगे तो कहीं rashmi thackeray को आगे ना किया जाए। तो यहाँ देखिए अगर rashmi thackeray पर दाव लगाया जाता है तो इससे uddhav thackeray और शिवसेना जो उनके पास बची उससे अच्छा खासा फायदा होना हो सकता
आपके मुताबिक यहाँ पर शिवसेना के नए मालिक के तौर पर किसे देखा जा सकता है? eknath shinde जिस तरीके से बार बार सब चीजों को छीनते हुए नजर आ रहे हैं, तो क्या एकनाथ शिंदे, eknath shinde यहाँ पर मालिक के तौर पर देखे जा सकते हैं भविष्य में?
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि eknath shinde पर कहीं ना कहीं बीजेपी का हाथ है और हमें पता है बीजेपी पार्टी कैसे अच्छे अच्छे गढ़ में सेंधमारी वो कर देती है और यहाँ पर uddhav thackeray का या फिर कह लीजिए बाला साहेब ठाकरे का एक गढ़ था जहाँ पे सेंधमारी उन्होंने की है ना चाहते हुए भी। तो यहाँ पर eknath shinde हो सकता है कि आ, वो यहाँ पर मतलब कि मालिक बन जाए, लेकिन असली मालिक की अगर बात हो रही है तो मुझे लगता है वो वो पद और वो कद जो है वो कहीं ना कहीं uddhav thackeray ही डिजर्व करते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया। जैसा कि यहाँ पर न्यूज़ रूम में बैठे हुए तमाम सहयोगियों ने खुलकर अपनी बात रखी, अब देखना यही दिलचस्प होगा कि शिवसेना के नए मालिक के तौर पर आखिरकार किसे आगे किया जाएगा। चुनाव आयोग 5 जनवरी के दिन अपना फैसला सुनाने वाला है और दूसरी ही तरफ 13 जनवरी के दिन, अ, शिवसेना के 16 विधायकों की अयोग्यता पर जो फैसला टला हुआ है वो सुनाया जा सकता है। तो अगली सुनवाई में यहाँ पर क्या कुछ सुनने में आता है ये वक्त के साथ साथ पता चलेगा, लेकिन आपकी इस पर क्या कुछ राय है? क्या शिवसेना के नए मालिक eknath shinde ही होने चाहिए या फिर uddhav thackeray? या आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। फिलहाल के लिए हम चलते हैं, बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए Next9news।